हेलो फ्रेंड्स आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे चैनल केज के आने की कहानी सबकी में मैं हूँ आपका फ्रेंड आपका दोस्त दनीश फ्रेंड्स जिस मेरे रश्के कमर गाने को पूरा इंडिया गुन गुना रहा है उसका सही मतलब क्या आप जानते हैं? नहीं क्या आप जानते हैं कि ये गाना कितने दिनों पहले बना था? ये भी नहीं तो आइए फ्रेंड्स मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा कि ये गाना कब बना था और मेरे रश्के कमर का मतलब ACTUAL में है क्या? तो आइए जानते हैं आज से करीब 40 साल पहले जब नुसरत फते लिखान साहब जी ने ये मेरे रश के कमर गाना गाया होगा तो उनको भी ये पता नहीं होगा कि ये गाना आगे जाकर इतना पॉपलर होने वाला है इस गाने में इस्तिमाल किये गए एक एक लब्स को सब पसंद कर रहे हैं दोस्तों और सब गुनगुना रहे हैं हर कोई सोते जाकते उटते बैठते बस ये गाना गुनगुना रहा है मेरे रश के कमर तूने पहली नजर ये जो गाना है फ्रेंड्स बहुत लोगों का इसका मिनि पता नहीं है एक्चूल में तो अगर आप और लोगों से अलग बनना चाहते हैं तो आपको ना सिर्फ ये गाना आना चाहिए बलकि इसका अर्फ जो है आपको पता होना चाहिए जी हाँ अगर आप मेरे रश्के कमर का मतलब नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को पुरा अच्छे से देखिएगा फ्रेंट्स तब आपको पता चल जाएगा मेरे रश्के कमर का मतलब मेरे रश्क के कमर का सीधा अर्थ होता है दोस्तो चांद की इर्शिया यानि जिसकी खुबसूरती देखकर खुद चांद भी जलने लगे दरसल दोस्तो बोले जाने में लगता है ये रश्क के कमर लेकिन जब इसे लिखा जाता है तो उस टाइम होता है रश्क एक कमर जिसमें रश्क का अर्थ होता है इर्शिया और जलन और कमर का अर्थ होता है चांद इसलिए इन दोनों सब्दों को मिला दें तो रश्क के कमर हो इस सब्द का इस्तिमाल प्रेमी अपनी प्रेमिका की तारीफ करने के लिए करते हैं जब प्रेमी अपनी प्रेमिका को मेरे रश्के कमर कहें तो समझ लेना चाहिए कि वो प्रेमी अपनी प्रेमिका को इस दुनिया का सबसे खुब सूरत चीज बता रहे हैं तो दोस्तो ये था रश्के कमर गाने का सही मतलब जो मैंने आपको बताया अब मैं आपसे पूछना चाता हूँ कि जो ओरिजिनल रश्के कमर शौंग था जिसे नुसरत फतेलिखान साहब ने गाया था वो आपको पसंद है या फिर अभी बाश्चाहों फिल्म में रश्के कमर फिर से बना है वो गाना तो वो आपको पसंद है कौन सा आपको पसंद है प्लीज कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताएं थांक्स लोट फो वाचिं इस वीडियो तेक केर फ्रेंट बाई बाई